हाई फ्रेंड्स विल्कम है हमारे जीएस इंडिया यूटूब चैनल पर टूड़े वी हैव सिलेक्टेट टेस्ट नंबर 206 और टॉपी काफी इंपॉर्टिन रहे मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग क्या है मेडिकल सर्जिकल नर्सिंग यहाँ पर कोशन जो भी लिए हमने काफी फूर्टन कोशन है आपके पूछे जासकते हैं यह के लिए वेरी-वेरी इंपॉर्टन होगे ett्स के जो एक्जामस होते हैं इसके लिए वरी वरी इंपॉर्टन होंगे नर्सिंग आफिसर के जो एक्जामस होते हैं goodness के ठीक है ॥ है उत्रप्रदेश अनर्चम-मद्प्रदेश-.मद्प्रदेश-.डिए राजिस्तान- बिहार-.傅.पंजाब-.चंदिगार-.अशामसाभी रहे- पर अगर आपको आंशर आए तो जरूर बताया करें और लास्ट बताया करें कई नाई चीजेंगे वीडियो को ज्यादा 3 करना कि एक की स्किन पर सरीर के किसी आंत्रिक अंग के आकार वा आकरति को किसी दिधी द्वारा ग्याद किया जा सकता है by which method the size and safe of any internal part of the body can be determined क्या है राइट आमसर इसका आपको according to option बताना है राइट आमसर सरीर के किसी भी आंत्रिक अंग के आकार मतलब साइड या आकरती को किस विधी द्वारा ग्यात किया जा सकता है जैसे के आपसन दिये गे इनी में से आपको बताना है क्या होगा इसका राइट आमसर इसका दुराइट आमसर होगा आपसन ए होगा क्या पलपेशन यह लिखा है पलपेशन मेठत या पलपेशन टेकनिक के द्वारा कि सरीर के किसी भी अंग के अंदर जो आकार या आकरती को टटोल कर या पलपेट करके इस पर्स करके उसको समझा जा सकता है ठीक है पलपेट करके इस पर्स करके उसे समझा जा सकता है अब यहां पर हम समझते हैं जैसे कि यहां पर पलपेशन लिखा है पलपेशन का मतलब होत के नाम से जाना जाता है अब काम क्या होता है इसका जैसे कि मालो की आपका ये बाड़ी है ठीक है आपका ये बाड़ी है आपके बाड़ी में कोई भी किसी भी पार्ट को किसी भी पार्ट को टच करके किसी भी पार्ट को पलपेट करके वहाँ पर उस पार्ट का उस और्गन क के पास क्या होती है गिल्ठियां होती है कान के पास होती है और भी कई जगह बॉड़ी के किसी भी पार्ट में ठीक है बॉड़ी के किसी भी पार्ट में पल्पेशन में मतलब पल्पेट करके पल्पेट करके मतलब होता है टच करके चूके ठीक है उसको मैसूस करके उसका निर टेकन हो गी यहांसे पर दिए गया प्रकर का मेचा के जाता है जैसे कि आपकी त्यूमरी के मातलब्स हो जाता है pu को टूट करके मैसूस कर लेता है कि हाँ यहाँ पर क्या है त्यूमर जैसे बन रहे हैं जैसे कि एक इक्जामपल बता देहें आपको उसमें ज्यादा देखा जैसे कि लोगों को क्या होता है जैसे ब्रेस्ट कैंसर हो जाता है क्या होता है ब्रेस्ट कैंसर हो जाता है ठीक है तो इसमें क्या होता है ब्रेस्ट को क्या को जाता है पल्पेट किया जाता है टोला जाता है इस पर करके या इनको प्रेस्ट करके इसमें देखा जाता है कहां पर किस तरह गाइट है जो भी जो भी विसेस्ताई होते हैं प्लप्इट करके हैंक कितना बड़ा त्यूमर्प है इसको अप्रेट करना पड़ा ना पड़े submitted करते हैं। आप समझे हुँँ आक 50 में यह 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 यूजा जाता है और भी कई चीजी होती हैं यह काई ब्लेक्षट shine या बोड़ी में अबनॉर्मल हो जाता है तो उसमें क्या होता है इसका साइज और आकार के बारे में पता चल जाता है जैसे कि मालो ब्रेश्ट में अगर कोई भी गल्टी या गांट होगी तो पल्पेट करने से पता चलने लगता है कि हां यहां पर यह प्रॉब्लम है या इस तेंडरनेस और अगरनेस बाड़ी पॉट काहीं पर भी हो कोई भी किसी प्रकार की कोई गिल्टी होती है या ट्यूमर्स होता है जो जिनको महसूस किया जा सकता है तो तुछ करके देख लिए जैसे कि टॉंसिल बगारा हो जाते हैं या आपके कान के नीचे जो गिल्टियां पाई जाते हैं लिंफ बगारा ही ने महसूस किया जा सकता है चलते हैं नेस्ट कोशन पर कोशन नमबर टू जी रहा आपके स्किन पर कोशन नमबर दो पढ़ें फिर इसके बाद आंसर बताएं निमनमे से रोगी के सरीर में सूझन की जांच की जा सकती है इंफलमेशन इनफेक्शन मतलब होता है निरिच्चण करके पता किया जा सकता है या पता लगया जा सकता है कि कहां पर सूझन का मतलब क्या होता निरेचल का मतलब है कि आँखों के द्वारा देख के पता किये जा सकता है ठीक है कोई जैथा बड़ी बात नहीं है बस वर्ट थोड़ा टफ लिखा है आपके लिए लेकिन आपको समझना है कि निरेचल का मतलब है किसी भी बॉड़ी के किसी भी पार्ट में अगर आपके माल सूजन का मतलब क्या होता है कहीं पर कोई भी पार्ट क्या होगा फूला होगा जैसे कि आपका हैंड है यहां पर क्या है स्वैलिंग है यह उभार टाइब होगा रेटनेश टाइब होगा स्वैलिंग होगी ठीक है मला सूजा होगा या फूला होगा ठीक है तो यह इंस्पे जो भी आपको लग रहा हो जली बताएं ये एक्जामस में कोशन पूशा जा चुका है आफसंस इसका राइट अमसर है GM पर DL इसका मतलब ग्राम पर DL क्या है अर्णाइक वर्णार की जैसे के किसी रहने ने कितना कार किया तो पताचला कि 10 किया तो 10 का मतलब क्या किया? 10 J work together केतना किया 10 J work together तो ये जो होता है लास्ट मे किल लिखा होता है इसे मातर कहा जाता है या यूनिट कहा जाता है इसी प्रकार से जब भी हेमोगलोबिन मेंसर्ण किया जाता है हेमोगलोबिन या रिपोर्ट आप जब भी देखेंगे ना आखो के लिए तो उस पर ऐसे लिखा होता है 25,000 IU यह क्या है इसका लास्ट वाला यह यूनिट है वाई यह क्या है यूनिट ओके तो मित करता हम आप समझ गया होंगे हीमोगलोबिन का जो यूनिट होगा वो क्या होगा ग्राम पर डेसलिटर एक बात और समझ लें जैसे क ग्राम चाहा हो ग्राम यह दिखा जाता है और यह दोनों क्या है मानने हैं इंटरनेशनल रूफ से दोनों मानने हैं अब यहां पर निक्ष्ट लिखा है दूसरा बात हुए यह लेकिन क्या यूनिट चेंज किया गया है जैसे कि एक होता है एक होता है SI unit एक होता है SI unit अगर physics पढ़ा होगा आपने समझते होंगे तो उसी साथ से समझ लें आप यह बात एक कि यह दूसरा लेकिन क्या यह भी क्या है उसका है उसका हेमिलोबिन का चलते हैं नेश्ट कोशिण पर नेश्ट कोश्ण यह आपकी स्कीन पर कोश्ण नबर फ फ्रेक्चर की इस्तिती ग्याद करने के लिए क्या किया जाता है आफसन सी इसका राइटाम सर है एक्सरे किया जाता है क्या एक्सरे किया जाता है आपको पता होगा कि जब भी कहीं हाथ पैर टूड़ जाते हैं कहीं पर भी कोई भी फ्रेक्चर हो जाता है बोन फ्रेक्चर हो ठीक है और उसको कई दीन हो गए या कई वीक हो गए मालो की टू वीक मोर हो गए ठीक है कितने दो सब्ता से जादा हो गए और आपकी हड़ी टूड़ गई थी और वह बहुत ही मिनमल थी ठीक है या ट्रेफिलिंग थी या यू समझे की पता नहीं चल पा रहा था एक्सरे के म आधम से तब इसके लिए सिटी किया जाता है यह में 75 की है क्य मतलब होता है technici का स्कैन काम यहां च्छाल करता है यह सकता है सिगा नहीं को होसाए प्रट डिखेंगे कि वहाँ पर ब्लोड हो गया ऑगया यह थोड़ा भाध साइस से पता नहीं चल पाता तो ऐसी स्थिति में क्या किया जाता है MRI किया जाता है अब कोशन कैसे बन सकता एक्जांस में मालो की किसी विव्यक्ति का हाथ या पैर बहुत दिन हो गए मतलब एक ये वीक से जादा हो गए दो वीक से जादा हो गए या दो वीक हो गए तो ऐसी स्थिति में निम निम से उसके फ्रेक्चर का पता करने के लिए किस चीज का उपयोग किया जाएगा तो आप बताएंगे MRI का यूज किया जाएगा किस चीज का MRI का या आफसन में आपको CT मिलेगा CT मतलब CT scan CT scan का मतलब computer इसके उमीद करता हूं आप समझ गया होंगे आप चलते हैं नेश्ट कोशन पर नेश्ट कोशन यह आप किसके पर कोशन नमर फाइब पढ़ें फिर आंसर बताएं गर्भावस्ता को ग्याद करने ही तु जाच की जाती है वाटीदा टेस्ट डन टू डिडेक्ट पैगनेंसी क क्या है इसका राइट आंसर जो भी आपको मैसूस हो रहा है लग रहा है बता सकते हैं आपसर डी इसका राइट आंसर है आपसर डी सोनोग्राफी किया जाता है या या यूरिन के मादम से पता किया जाता है गर्भावस्ता को ठीक है पैगनेंसी को डिडेक्ट किया जाता है पता कर जासता है है यह हर्मों अब बता दे इस का दूसरा नाम क्या होता है? क्या होता है ultrasound यह आपको पता होगा कई बर करवाया भी होगा कुछ महिला होने थिय्क है तो इसे ultrasound की ञाना जाता है sonography also known as ganzen इमीड करते हैं समझे होंगे आप यहाँ पर देख सकते है sonography को ultrasound की नाम से जाना जाता है लेकिन हो सकता है घभी कभी Terms को होते हैं, थोड़ से concludes ठीकही लिखे जाते हैं, okay Ultra Sound general ही लोग जानते हैं, लेकिन Sonography को होता है, थोड़ा बहुत इदर उधर घुमा के लिख दिया जाता है Sonography को ultrasound कहते हैं या Ultrasound को ही Sonography कहते हैं, यह सेम होती है क्या है इसका राइट आमसर आपको बताना है पोशड संबंधी कारणों से उत्पन रोग कौन सा है क्या है इसका राइट आमसर आपको बताना है पोशड संबंधी ठीक है पोशड से होने वाला रोग कौन सा है यहां पर यह बात बताने है ठीक है पॉंशन अगर नहीं पता हो का हम बताएंगे दोनों कमी होती है ठीक है अब पहले बात करते है nutrition क्या होता या portion क्या होता देखिए हम बताते हैं वो सारी चीज़ें जिनको आप खाते हैं या आप मालों नहीं खाते हैं ठीक है और उनकी वज़े से उनकी कमी की वज़े से आपके body में कोई disease हो जाती है उसको portion कहा जाता है एक जामपल के तौर पर समझें आप बिटामीन ए नहीं लेते हैं आपको नाइट बिलेंड ने सो जाती है क्या हो जाती है नाइट बिलेंड तो विटामीन एक तरह का क्या है पोशड़ है या nutrition के अंतरगत आएगा तो आपको ग्वैटर हो गया इसका मतलब आपने आयोडीन परियात тому लत्रा में जैसे कि हैंब इनीमिया में इसकाने पॉलीक एसी नहीं लिए पदाविटामिन नहीं लेते ये नहीं नहीं करते है रichtig लिखा नहीं होता कर ला किधाद कर यह आपको नहीं पता चलेगा आपके बॉड़ी क्या करती है इसे डिडेट कर लेती है विटामिन वी टॉलब है इसे मेडिकली टम्स में हम लोग समझ आते हैं कि हाँ यह वाली चीज़ें ऐसे सखाने से यह चीज़ें मिल सकती हमारी बॉड़ी को तो इनिमिया क्या होता है त ठीक है इसी को फॉलिक एसीड कहा जाता है तो आपको यह पोड़ी स्वारी न्यूटिशन की वज़े से हो जाता है गर्मियाद बहुत है जिवान ललका रही है मेरी ओके सॉरी फार इट नेस्ट कोशन है कोशन नमर आपके स्किन पर सेवन रोगी के जीवन सैली की जानकारी यह कतरित की जाती है क्या है इसका रही पर लें कोशन को आप अच्छे से क्योंकि थोड़ा मैं फास्ट पढ़ता हूं आप इसो थोड़ा साथ प्ढ़ लें आपको 타ip लांव फैस्ट हो के श न आप समझ लें क्या होगा रही पर लोगी कि जीवन की चैली जानकारी की जानक समझा देते हैं कैसे रोगी के जीवन जीवन की सहली जानकारी एकतित की जाए जानकारी एकतित की जाए मालो कोई पेसेंट है ठीक है मालो की कोई पेसेंट है ये पपू है पेसेंट है ठीक है पपू नाम है इसका पेसेंट का अब इसके बारे में कैसे जानकारी प्राफ्त की history अगर बात करें उनका नाम ता गजोधर ठीक है उनको पता चला की है यह इसी बीमारी कोई थी नहीं जो पपू को है तो इसका मतलब महले में पता किया जाए गया उनके समाज में देखा जाए गया उनके सोसल इंविरमेंट के आसपास जो भी लोग होंगे जैसे समाजिक सूचनाओं के माध्यम से मालों की पपू के घर में उनके चाचार भी रहते अगल बगल और भी महले के कई लोग रहते तो अब उनके पपू के बारे में अध्यान ऐसा किजाएगे सोसल इंफार्मिशन ऐसी हो जाएगी तो पपू के बारे में यह जानकारी ले जाएगी पपू कब हसता था कपू कब खेलता था या किस प्रकार की एक्टिविटी करता था कभी उदास रहता था या कभी ऐसी मालब की जैसे कि सीजोफ्रेनिया के ऐसे लच्छड थे या कभी उसायड करने की और जाता था तो यह रोगी के जीवन सहिली के बारे में इसतरह सोशल इंफार्मिशन होगी आपको पता हो गया कि मालने महले से Tob अंबार मबई हो खाता था नहीं कनता था रोता ढाता था क्या क्या करता था ठीक है क्या यह सारी जयनकारी उसके आँ जो सोशल इन फार्मेसंफ़रा मतलब जो समाजिकünü तत्तों है उनसे एकत्र के जाएगी जयनकारी आफ्सन इसका राईट अंसर अम्मीद करता हूं वाइरस की वज़े से होता है यह DNA वाइरस होता है आप वाइरस को भी डिफाइन किया गया है RNA वाइरस RNA and DNA और जो hepatitis होता है यह DNA वाइरस की वज़े से होता है किसके वज़े से DNA वाइरस की वज़े से तो hepatitis stroke जो होता है वो वाइरस की वज़े से होता है विसाण को बज़े से होता है आफसन से इसका आइटाम सरे पिछले वीडियो देख लें ज्यादा डीटेल्स के लिए कई बार बताया भी मैरे टैप्स भी निश्ट कोशन ये रहा आपके स्कीन पर कोशन नमबर 9 मास्क के समान चेहरा फेस लाइक मास्क या मास्क लाइक फेसी किस रोग के विसेश लच्छाण हैं फेस लाइक मास्क या मास्क फेस कहा जाता है इसी को ठीक है इजाई स्पेशल सिप्टम्स ऑफ फिच डिसीज अब आ आपसन अगर आ रहा हो То आप बता सकते हैं जो भी आपको आपसर लग रहा हो मास्क के समान चेहरा इंग्लिश में आपर देखें टर्म से लिखा है Care मास्क या मांक्स्ट लखें यड़रूर लिख ले तो Parkinson Decision में ऐसा देखा जाता है अब इसके कुछ लच्छन, कुछ खामिया में नीचे इन्हे समझ लेते हैं किस-किस नाम से भी जाना जाता है एक्जाम्स में किस-किस प्रकार से कोशन बन सकते हैं इन फ्यूचर यह masked face is a common symptoms of the Parkinson Decision जो masked face होता है मास्ट-फेस का जो सबसे common symptoms जो देखे जाते हैं Parkinson Decision में देखे जाते हैं Parkinson रोग या बीमारी में देखे जाते हैं अब यहाँ पर देखें इसे और किस नाम से जाना जाता है जैसे कि masked face है या mask like facial expression इसको और किस नाम से जाना जाता है या ipo mimiya के नाम से हिंडी में क्या कहा जाता है Nakab post 10oin नकाब post 10oin लिखा है के मुखोटे के सामान हिंडी में ज़रूर लिखे लिए αυτ है पूँछा गया यह data कई जखे से मैंने collect किया है इस वजह से यह Peacht बात की जाएगे मास्क नहीं पहने रहए team ठीक है इसका face ऐसा लगता है अब यह किसकी वज़े से लगता है यह भी बताएंगे अभी आपको इस वेक्ति को क्या होता है जब उसको पार्किंसन जैसे होते हैं या हाइपो मीमिया हो जाता है तो अगर इससे कोई भी ऐसी बात की जाती है जिसमें क्या है चेहरा के एक्स्प्रेसन जरूरी होता है जैसे कि मान लोग कि हम कमेडी सुना रहें तो उसे हसना चाहिए लेकिन वो बंदा हस नहीं, ठीक है, मालोग कोई दुक की बात है, उसको कोई फरक नहीं पड़ रहा, और देखा होगा, लोग पलक जपकते रहते हैं, तो पलक जपकना, तो हाइपो मुमिया में होता है, यह बंदे पलक नहीं जपकते हैं, न भव जोंब मतलब इसजो को कहा जाता है कि जो एकश्प्रेशन होते हैं यह कांट ने किस mee मिलते हैं और यह किस लोग जाता है यह देख ses इस्टोन मतलब होता है पत्थर पत्थर चेहरा जैसा तो सेया रहता हूं जा आथ जाए या कोई भी ह enslaved होजाए उसको आखों का मोवürüंट करना चाहिए या अपनी पलकों का मोवैंट करना चाहिए वो कोई moment इस तरह की नहीं करता ठीक है उपर नीचे या कोई ऐसी moment नहीं करता या आप मालो कोई से motivational कहानी या story सुना रहे है या उसके आखों के सामने आप अपना hand इदर उदर कर रहे है फिर भी क्या है उसको कोई expression नहीं होता उसका कोई face expression नहीं होता है इसी को stone face कहा जाता ह क्या कहा जाता है पत्थर के समान चेहरा हो गया हिंदी में मतलब लेकिन इंगलिस में याद रखोगे एक जाम में जबी पूछेगा यह वला वर्ड ठीक है चेहरे के मुखवटे के समान ठीक है मुखवटा मतलब होता है मास्क कोई बंदा पहल लेगा अपना lips चालू करेग या इस तरह मास्क डिसीजिट में इसा देखा जाता है यहां पर लिखा है यह क्या करता है अफेक्ट करता है मुवमेंट को फूरे बौड़ी के मुवमेंट को खासकर इसके जो लच्छण होते हैं यह चेहरे में दिखाए इट इंक्लूर दा फेसियल मसल डैट यह एक्सप करने लगते हैं और परकिंसर डिसीजिजिस अफेक्टेट परसन होंगे उनको यह कोई फरक नहीं पड़ता हुए उनको कोई घंटा इफेक्ट नहीं पड़ने वाला यहां पर देसे इसका मतलब यह होता है कि जैसे कि मोटर फोते वह इंपेर हो जाते मतलब बिकार हो जाते जैसे कि परलाइसस मार गया या वेकनेस हो गई उनके जो मसल्स होते हैं फेस के मसल्स होते हैं लगबग 40 के आसपास जो फेस में मसल्स वाय जाते हैं जो गति विदी के लिए जरूरी होते हैं मोमेंट के लिए जरूरी होते हैं या एमोसन सो करने के लिए जरूरी होते हैं तो मास्क लाइक फंज कैसा मास्क ये आपको ध्यान रखनें यह प्रकिंस्टुश में तो होते हैं पार सिंटर से चाहिए और इनस सबमें क्या होता है उसका जो फेष एक्स प्रेस्ट्स होता है वह गायाब अगारेब का मतलब तको सो कव फरैक्ट नहीं पड़ता को फेक्ड नहीं पढ़ ला टेंप प्र वाद आंसर बता हैं रोग मैं का प्रमुक कारक क्या है, तो भी आप को उस लग रहा हूँ, बता सकते हैं, आफ स्णडी इसका राइटाम सर है क्या, आफ स्णडी इस दर आइटाम सर, ये तब होने का जो प्रमुक कारक है, मांसिक कारण भी हो सकते हैं, mental factors, सरीरिक कारण, मतलब physiological factors, वातावरनी का एक इन्वारमेंटल फैक्टर आप समझ लें को थोड़ा बहुत जैसे कि किसी बंद्यों को रोग होना एक रोग है तो वह मेंटल फैक्टर्स भी हो सकते हैं कंई उसका है को की बताएं की बीमारियों के बारे में बताया था यह वर्ड का बेटाया चल जाएगा एक समझ जाओं पूब्याम पूब्या बताया था और भी ऑगलोफूपी बताया था टीक है गाइनोफूपी बताया था तो इसमें होता कहता है यह लोग 7 बे वज़ायों में डरते में Mैंटल मानसिक्त कारक कैसा हो सकता है कि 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 किसी गूमाला चुछ जो फिरनिया हो गया या कोई वेक्ति अंधेरे में बहुत डर नेक्स्ट है यहां पर वातावरणी कारक थोड़ा-थोड़ा समझ लेते हैं वातावरणी कारक के मतलब यह कोई ऐसी बीमारी है जिसे आपको धूप में जाने बड़ी प्राब्लमेटिक है यह आपको बॉड़ी में क्या होते हैं रेसे जा जाते हैं यह आपको खुजली हैं ल यह आपको ज्डूप नहीं पसंद यह आपको ज्यादा गर्मी नहीं पसंद ठीक है यह इन्वाइरमेंटर हो सकते हैं यह आपके ought mechanics से यह ऊऩ शुरॉद यह ने हो ऑंसर दिये ठीन के गलत तो देखे आपत्र काली व्युस्ता में तर्फ कि आधर परभवन्धन को क्या कहा जाता है pb or सुब्ह क्या है इसका जाता है क्या हिंदी वाले जो लोग हिंदी ck maybe ये क्या दो छहा जाता है तो ाी ने nu द देखे जाती हे, ठीक है, इसमें तीन कलर होते हैं, उसी प्रबंधन के हिसाथ से इनका क्या होता है, टीर्टमेंट के लिए इने रिफर किया जाता है, ठीक है, और यहां पर प्व Eehando, आपात चालीन विवास्ता में रोग्यों का प्रस्मिक्टा के आधार पर प्रबंधन को क्या कहा जाता है, management को क्या कहता है, triage कहा जाता है, ये एक term से याद कर लें, इतना इटिक है, काफी बड़ा topic है, इतना समझने, triage कहा जाता है, पिछले वीडियो में बताया था थोड़ा बहुत, इसके बारे में, next question ये आपके लिए मैंने रखा हुआ है, question number 10 जैसा है, उससे नहीं याद कर लेंगा, क्योंकि question ज्याद तर वही पुछा जाता है, 2-3 color का इस्तमाल किया जाता है, उसमें patient कितना गंभीर है, कितने percent गंभीर है थी, उसी percentage के हिसाफ से उसे refer किया जाता है, और color coding दी जाती है, उमिट करता हूँ, समझ गया होंगे, question number 11 पढ़ें, फिर answer बताएं, निमने मिस्ते, liver cirrhosis का मुख्य करल क्या है, which of the following is the main cause of liver cirrhosis, ये public service कमिस्तान, लोग सिवा आयोग, जिसे कहा जाता है, उसमें ये question पूछा जा चुका है, अब ये आपके nursing के लिए very important है, क्योंकि nursing में भी एक बार पूछा जा चुका है question, ठीक है, in future कभी भी पूछा जा जाता है, क्या होगा इस करा item सर, आपको बताना है, ठीक है, comment box में जरूर इस काम सर बता है, और हाँ वीडियो कैसे लगा है, चैनल पर नए सब्सक्राइब करना, लाइक करना हो सकते हैं तो अपने दोस्तों के साथ सेर करना, ठैक्स पर वाचिंग पर थैंक्यू, बाबाई, टेक केर्स, और जो लोग GKGS या पेट एक्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं, चैनल का लिंक मिल जाएगा, आप उस चैनल को सब्सक्राइब करके, डेली हमारी क्लास से जोड़ सकते हैं, पेट एक्जाम्स के लिए, या करेंट अफिर GK पढ़ने के लिए, ठीक है, उमेट करता हूँ, समझ गया होंगे, चलते हैं, बढ़ने के लिए ने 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 थाएगा, तैक यू, बढ़ने के लिए, टेक करे लिए.